स्टूडेंट्स, देखिएगा, मैंने एक पीडीएफ डाला है, इसमें आज हम नया चैप्टर जो है स्टार्ट कर रहे हैं, उसी के बारे में समझा रही हूँ मैं आपको। चैप्टर है हमारा पूर्ति का समय एवं जो है पूर्ति का समय एवं स्थान। जब हम माल की सप्लाई कर रहे हैं जीएसटी के अंतर्गत, धारा 12 से लेकर 14 तक के अंदर पूर्ति का समय का जो है वो स्पष्ट किया गया है। हम पूर्ति का समय का निर्धारण करते समय हमें देखना है कि हम किस चीज की पूर्ति कर रहे हैं, माल की पूर्ति है या सेवा की पूर्ति है, और फिर हम देखेंगे पूर्ति का स्थान हमारा क्या है। अब फर्स्ट कंडीशन में हम देख रहे हैं कि यदि हम माल की पूर्ति का जो है वो कर रहे हैं तो माल माल की पूर्ति के समय हम उसकी किस प्रकार से गणना करेंगे। इसके लिए पहला स्टेप रहेगा हमारा कर के भुगतान का दायित्व। माल पे कर के भुगतान का दायित्व जो है वो इस प्रावधान के अनुसार पूर्ति के समय के साथ ही उत्पन्न होगा। तो हमें पहले क्या देखना है, पूर्ति का समय देखना है। अब है इसके बाद में सेकंड पॉइंट, माल की सामान्य पूर्ति की दशा में पूर्ति का समय। माल की हम सामान्य दशा के अंदर पूर्ति कर रहे हैं और उस समय हमारा पूर्ति का समय क्या होगा। उस समय जो है हमारा पूर्ति का समय दो, इन दोनों में से जो कम होगा वो लिया जाएगा। जो दो तिथियां हमें दे रखी हैं इसमें से जो भी पहले है उसी तिथि को लिया जाएगा। पहला क्या है हमारा, पूर्तिकर्ता द्वारा बीजक जारी करने की तिथि या ऐसी अंतिम तिथि तक पूर्ति हेतु बीजक जारी करने की जो है वो अपेक्षा है। हमें प्रश्न में कहा गया है कि अधीन धारा जो इकतीस के अधीन है, पूर्तिकर्ताओं के द्वारा बीजक जारी कर किए जाने की तिथि या ऐसी अंतिम तिथि तक पूर्ति हेतु बीजक जारी करने की अपेक्षा की जा सकती है, उस तिथि को लिया जाएगा। दूसरा, वह तिथि जिसको पूर्तिकर्ता पूर्ति के संबंध में भुगतान प्राप्त करता है। तो दूसरा क्या हो गया, भुगतान प्राप्त करने की तिथि जो है वो इसके अंतर्गत ली जाएगी। इन दोनों तिथियों में से जो भी तिथि पहले आ रही है उसको यहाँ पे लिया जाएगा। बीजक जारी करने की अंतिम तिथि धारा इकतीस एक के अनुसार यदि माल की पूर्ति के समय माल का गमन आवश्यक है, अर्थात माल को भेजना आवश्यक है, तो उसका बीजक मूल्य माल को हटाने से पूर्व ही जारी करना आवश्यक है। हमें माल को पहले क्या करना होगा, वहां से ट्रांसफर करना होगा, भेजना होगा, तभी जो है हमें इसके अंदर लेना होगा। परंतु यदि माल का गमन आवश्यक नहीं है तो बीजक माल की पूर्ति के पूर्व जारी करना आवश्यक है। एक हजार रुपए तक का अग्रिम प्राप्त होना, कर योग्य माल।
का पूर्तिकर्ता कर बीजक में दिखाई गई राशि से अधिक एक हज़ार रुपए तक की कोई राशि प्राप्त करता है। दोबारा देखिए, जहाँ कर योग्य माल का पूर्तिकर्ता कर बीजक में दिखाई गई राशि से अधिक एक हज़ार रुपए तक की कोई राशि प्राप्त करता है, वहाँ पूर्ति का समय ऐसी आधिक्य राशि की सीमा तक उक्त पूर्तिकर्ता के विकल्प पर ऐसी आधिक्य की राशि के संबंध में बीजक जारी किए जाने की तिथि होगी। अर्थात जो है, यदि पूर्तिकर्ता के द्वारा जो बीजक है उसके अंदर एक हज़ार रुपए तक की यदि अधिक राशि है तो उसके लिए जो है वो आधिक्य राशि के लिए विकल्प क्या रहेगा, बीजक जारी करने की तिथि को जो है इसके अंतर्गत लिया जाएगा। अब इसके संबंध में देखिएगा, हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं कि किस प्रकार से जो है इसके अंदर हम पूर्ति का समय जो है वो निकालेंगे। प्रश्न हमें दे रखा, पूर्तिकर्ता द्वारा दस हजार रुपए का बीजक एक नवंबर 2019 को निर्गमित किया गया। माल के भुगतान के प्राप्तिकर्ता ने निम्न अनुसार भुगतान किया है। 2019 को निर्गमित किया गया और माल के जो है यहाँ पे प्राप्तकर्ता ने निम्न अनुसार भुगतान जो है वो किया है। पहली दशा के अंदर क्या है, माल का भुगतान किया गया है 20 दिसंबर 2019 को दस हजार पाँच सौ रुपये का भुगतान किया गया। दूसरी दशा में 20 दिसंबर 2019 को सोलह हजार रुपये का भुगतान किया गया है। अब हमें इसके अंदर पूर्ति का समय जो है वो निकालना है। पूर्ति का समय निकालने के लिए देखिएगा, पूर्ति का समय बीजक की दिनांक एवं भुगतान प्राप्ति में से जो भी पहले है वह होगा। परंतु यदि भुगतान एक हजार रुपये तक ही प्राप्त हो तो पूर्तिकर्ता की इच्छा पर है कि ऐसे भुगतान के लिए पूर्ति का समय ही बीजक का दिनांक माना जा सकता है। अर्थात दस हजार रुपये के लिए पूर्ति का समय जो है वो हमारा क्या रहेगा, इसके अंदर पूर्ति का दिनांक एक नवंबर 2019 होगा। जो हमारा दस हजार रुपये तक की राशि है उसके लिए तो हमारा पूर्ति का जो समय रहेगा वो क्या रहेगा, एक नवंबर 2019 रहेगा। लेकिन क्या है हमारा जो है उससे अधिक का अमाउंट दस हजार पाँच सौ माइनस दस हजार कर देंगे हम, अधिक जो है वो एक हजार रुपये से अधिक की राशि है कितनी है, पाँच सौ। पाँच सौ की जो राशि है उसके लिए जो है ये पूर्तिकर्ता के ऊपर इच्छा पर निर्भर करेगा कि वो कौन सा दिनांक ले। तो उसके लिए जो है या तो बीजक का दिनांक एक नवंबर 2019 या भुगतान की तिथि का दिनांक 20 दिसंबर 2019 जो है वो लिया जाएगा। तो यहाँ पर जो एक हजार रुपये तक की राशि है, कितना हमारा दस हजार पाँच सौ का भुगतान हुआ है, दस हजार तक की जो राशि है उसके लिए तो हमारा क्या रहेगा, पूर्ति का समय एक नवंबर 2019 ही रहेगा। लेकिन जो अतिरिक्त राशि है वो अतिरिक्त राशि जो है वो पाँच सौ रुपये की जो राशि है अतिरिक्त राशि, वो पूर्तिकर्ता के ऊपर निर्भर करेगी कि वह कौन सी तिथि को लेना चाहता है, बीजक की तिथि को या भुगतान की तिथि को, ये उसके ऊपर निर्भर करेगा। सेकंड कंडीशन के अंदर प्रश्न में कहा गया हमारे को कि सोलह हजार रुपये की पूर्ति की गई है। सोलह हजार रुपये की पूर्ति जो की जा रही है, इसके अंतर्गत एक नवंबर 2019 को जो है वो आ, समय इसके अंदर अपने को दे रखा है। एक नवंबर 2019 बीजक की तिथि का जो है वो तारीख हमें दे रखी है। तो दूसरी दशा में दस हजार के लिए पूर्ति का दिनांक एक नवंबर 2019 तथा शेष जो है छह हजार रुपये को अग्रिम मानते हुए उसके लिए पूर्ति का दिनांक 20 दिसंबर 2019 होगी। तो दूसरी कंडीशन है, इसके अंदर देखिएगा टोटल माल की सप्लाई हो रही है हमारी सोलह हजार। इस सोलह हजार के अंदर हमें क्या करना है कि एक नवंबर 2019 तक तो हम कितने का करेंगे, जो हमारी बीजक की दिनांक है दस हजार के लिए तो हम बीजक का दिनांक एक नवंबर 2019 को जो है वो इसके अंदर लिया जाएगा। और शेष राशि के लिए जो छह हजार रुपये की है उसको हम क्या मानेंगे, अग्रिम मानते हुए उसके लिए 20 दिसंबर 2019 जो है वो पूर्ति का समय माना जाएगा। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हमें क्या निकालना है, पूर्ति का समय निकालना है। और पूर्ति के समय के लिए हमें ये ध्यान में रखना है कि जो बीजक जारी करने की तिथि है या जो भुगतान प्राप्तकर्ता की तिथि है, उस तिथि में से जो भी पहले आ रही है उस तिथि को जो है वो लिया जाएगा। लेकिन अग्रिम की दशा के अंदर ये निर्भर करता है पूर्तिकर्ता के ऊपर कि वह कौन सी तारीख को जो है वो अपना समय इसके अंदर लेगा, उसी को लिया जाएगा। Thank you students.